Good morning students, class six, subject आपका है Hindi first Madhuban. Okay students, open your book. आपका स्टूडेंट्स चैप्टर नाइन तक हिंदी फ़र्स्ट कंप्लीट हो चुका था। ओके स्टूडेंट्स, चैप्टर नाइन था आपका एक मनुष्य की कामना। ये चैप्टर आपका रीड भी हो गया था और आपके क्वेश्चन आंसर भी इस चैप्टर के कंप्लीट हो गए थे। आज हम आपको चैप्टर टेन रीड करेंगे। सो आइए, चैप्टर टेन आपका लेसन का नेम है वीरता का सम्मान। सबसे पहले हम जानेंगे कि इस इस चैप्टर पे, इस कहानी पे वीरता का क्या किया गया, वीरता के सम्मान किया गया। तो सबसे पहले हम जानेंगे सिकंदर मध्य एशिया का एक आक्रमणकारी था। सिकंदर क्या था? सिकंदर मध्य एशिया का, मध्य एशिया का एक आक्रमणकारी था जो विश्व विजय हेतु निकला था। जो कि किस लिए वहाँ से निकला हुआ था? वह विश्व को विजय करने के लिए, विश्व विजय हेतु निकला था। उसे तक्षशिला के राजा आम्भी ने राजा पुरु पर आक्रमण का निमंत्रण दिया था। उसे तक्षशिला के जो राजा थे आम्भी, उन्होंने क्या किया था? राजा पुरु पर आक्रमण करने का निमंत्रण दिया था और उसकी सहायता का भी आश्वासन दिया था। राजा पुरु या पोरस के साथ सिकंदर का निर्णायक युद्ध हुआ। क्या हुआ उसका? राजा पुरु या उसको पोरस के साथ क्या हुआ? सिकंदर का निर्णायक युद्ध का युद्ध हुआ, जिसमें राजा पुरु की पराजय, राजा पुरु क्या हुए? परास्त हो गए, पराजय हुई। किंतु सिकंदर ने किस प्रकार वीरों की तरह पुरु का मान रखा, इस नाटक के माध्यम से हम जानते हैं। ओके स्टूडेंट्स, ये अब ये नाटक दिया हुआ है, इसी के माध्यम से सबसे पहले हम पात्र परिचय पढ़ेंगे। सिकंदर कौन था? सिकंदर ग्रीन यूनान का सम्राट था। आम्भी कौन था? आम्भी तक्षशिला का राजा था। पुरु पंचनंद पंचनंद प्रदेश का राजा था और सेनापति यूनान का सैनिक अधिकारी था। ओके, और स्थान कहाँ पे ये हुआ था? तो सिकंदर का सैनिक शिविर। एक ऊँचे आसन पर सिकंदर बैठे हुए हैं। उनकी दाईं ओर एक साधारण से आसन पर तक्षशिला का राजा आम्भी बैठा है। कौन बैठा है? उनके दाईं ओर तक्षशिला का राजा आम्भी बैठा है। सिकंदर के बाईं ओर एक सैनिक खड़ा है। अब ये ये स्थान हो गया कि वहाँ पे क्या, कौन कहाँ पर बैठा। अब हम सिकंदर क्या कह रहे हैं? महाराज आम्भी, मुझे आज अत्यंत प्रसन्नता हो रही है कि मैंने आप जैसा मित्र पाया है। आपकी सहायता से ही मैंने पुरुराज पर विजय प्राप्त की है। आपकी इस सहायता के लिए हम आपके आभारी हैं। अब आम्भी क्या कह रहे हैं? महाराजा महाराज महाराजा अधिराज, यह आप क्या कह रहे हैं? यह तो मेरा सौभाग्य है कि उसने मुझे सेवा का अवसर प्रदान किया है। आपकी सेवा करके मैं धन्य हो गया हूँ। यहाँ से स्टूडेंट्स आप लोग इसको चैप्टर पूरा रीड करेंगे।
ओके स्टूडेंट्स, चैप्टर रीड करने के बाद फिर आपको सारा चैप्टर जब रीड हो जाए आपका यहाँ तक चैप्टर आप ऑल स्टूडेंट्स रीड करके फिर आपको ये एस डब्ल्यू है आपका वर्ड मीनिंग आप कॉपी पे एनुअल पोर्शन स्टार्ट करेंगे और उसके बाद ये वर्ड मीनिंग आपको नोट डाउन करनी है। सारे आज की डेट पे वर्ड मीनिंग नोट डाउन कर लेंगे, उसके बाद फिर आपको मैं क्वेश्चन आंसर कंप्लीट कराऊंगी। Okay students, thank you.